Dev Next Level.
नमस्ते, मैं हूं देव, आपका म्यूजिक इंस्ट्रक्टर। अगर किसी डीएडब्ल्यू के अंदर हमारा Workflow तेज नहीं है तो एफिशिएंसी तो अफेक्ट होती ही है, इवेंचुअली प्रोफिशिएंसी भी अफेक्ट होती है। इसलिए शॉर्टकट्स होना या कुछ इस तरह के टूल्स पता होना बहुत अनिवार्य है, जिससे उस डीएडब्ल्यू के अंदर आपकी Workflow तेज हो सके। जिसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो मैं यूज़ करता हूँ पियानो रोल के दौरान, वो है मेरा कमांड टूल। ये देखिए, आपको यहाँ पर एक पॉइंटर नज़र आ रहा है माउस का। जैसे ही मैं कमांड पे प्रेस करता हूं तो वो पेंसिल में कन्वर्ट हो जाता है। मैंने कमांड छोड़ा, वापस से पॉइंटर प्रेस किया, पेंसिल। इससे फ़ायदा क्या होता है, मैं पियानो रोल में आता हूं, प्रेस करके रखता हूं, तीन चार नोट जो भी मैंने लगाने थे लगाए, वापस से मैंने कमांड हटाया, वो फिर से ये चीज़ बन गई है। कोई भी मैं सिलेक्ट करना चाहूँ, डिलीट कर दिया, ईजी लाइफ। वापस से मैं इनको सिलेक्ट करूंगा, ऑल्ट या फिर ऑप्शन पकड़ूंगा, कॉपी पेस्ट हो गया है। वापस से मैं फिर से कमांड प्रेस करूंगा, कुछ मुझे चेंज करना है या कुछ ऐड करना है, मैं ऐड कर पाऊंगा। ड्रॉप किया, सिलेक्ट किया। तो बार बार उसको टी प्रेस करके यहाँ से पॉइंटर लेना या फिर राइट क्लिक करके क्रिएट नोट करना उससे ज़्यादा आसान है। मैं बार बार कमांड प्रेस करता रहूं, जो चीज़ मुझे लगानी है कमांड छोड़ा, सिलेक्ट किया, डिलीट कर दिया, ईजी। बढ़ते हैं अगली ऑप्शन की तरफ। मैं यहां जाता हूं कार्बन ड्रम लूप्स, और यहां से कोई भी एक रैंडम लूप मैं उठाता हूं। मेरा ही ड्रम सैंपल पैक है, आप जाके सर्च कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं Dev next level dot in पे, राइट। चलिए यहां पर देख सकते हैं, ड्रैग एंड ड्रॉप किया, एक लूप मेरे पास आ गई है। चलिए मैं इसको सेवंथ बार के ऊपर रखता हूं। अब यहां पर मैं एक ऑप्शन करने वाला हूं, बहुत ही क्लीन, बहुत ही अच्छी है, वो चॉपिंग में काम आती है, वो एक नॉइस गेट के सिमुलेशन की तरह वो काम करता है। मेरे पास हैट है, स्नेयर है, किक है, और मैं कटिंग करता जाऊंगा, काफी लंबा काम होगा। उसकी जगह मैं क्या करूंगा, सिलेक्ट किया, प्रेस किया, कंट्रोल एक्स। जैसे ही प्रेस किया आप देख रहे हैं वो छोटे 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 बॉक्सेस बने आ गए हैं, सभी के सभी ट्रांजिएंट्स को उसने रीड कर लिया है। और अगर मैं थोड़ा सा और सेंसिटिव करना चाहूं तो मैं यहां से आप देख सकते हैं बॉक्सेस की थ्रेशोल्ड को मूव कर रहा हूं तो उनका जो साइज है ओवरऑल वो कम या ज्यादा हो रहा है, राइट। जितना भी अगर हुआ है, एक बार मैं इसको ओके करता हूं और दिखाता हूं क्या चीज हुई है। ये देखिए सभी के सभी अपने हिसाब से वो कट हो गए। हमें क्या फायदा हो गया, जितना मुझे सेक्शन चाहिए था मैंने उसे पकड़ा, इधर से उधर मैं कोई भी एक सेक्शन मूव कर सकता हूं बहुत ही इत्मीनान से। बढ़ते हैं अगली ऑप्शन की तरफ। मान लीजिए मैं कुछ सेटिंग्स चेंज करना चाहता हूं, प्रेफरेंसेस में जाना चाहता हूं, मैं यहां जाता हूं, लॉजिक प्रो, इस पर क्लिक किया, प्रेफरेंसेस, और यहां पर ये सेटिंग्स आती हैं। तो बार बार जाने से अच्छा है एक शॉर्टकट बहुत ही आसान, कमांड कॉमा।
कमांड प्रेस किया, कॉमा किया, वो पूरे के पूरे प्रेफरेंसेस आपके सामने विंडो आ गई है। जो भी आप सेटिंग्स चेंज करना चाहते हैं बहुत इजीली कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन, मान लीजिए आपने कोई प्रोजेक्ट बना रखा है, उसमें बहुत सारे ट्रैक्स हैं और आप चाहते हैं उसे ट्रांसपोज करना। बार बार आप सबको सिलेक्ट करते जाएंगे, यहाँ से जाएंगे इंस्पेक्टर विंडो में और वहां पर आप उसे ट्रांसपोज करते रहेंगे। उसकी जगह बहुत ही सिंपल, मैंने इसे सिलेक्ट किया, जिस भी ट्रैक को आप करना चाहें उसे सिलेक्ट करेंगे और आप प्रेस करेंगे ऑप्शन एरो की अप। आप देख सकते हैं जैसे मैं एक एक अप करता जा रहा हूं वो पूरी की पूरी सिलेक्शन अप होती जाती है और यहां पर भी प्लस फोर लिखा आ गया, राइट। वापस मैंने सिलेक्ट किया, अगेन मैंने ऑप्शन प्रेस किया, इस बार मैं डाउन करता जाऊंगा, प्लस थ्री प्लस टू आप वहां पढ़ सकते हैं और नीचे पियानो रोल के अंदर भी देख सकते हैं। अब मान लीजिए मैं एक एक सेमीटोन नहीं, मैं पूरे का पूरा ऑक्टेव चेंज करना चाहता हूं, तब मैं क्या करूंगा, मैं प्रेस करूंगा शिफ्ट ऑप्शन एरो की अप। ये देखिए प्लस ट्वेल्व, सीधा बारह यानी कि एक ऑक्टेव ऊपर चला गया, डाउन वापस वहीं और डाउन माइनस ट्वेल्व, राइट। तो एक एक सेमीटोन या पूरे का पूरा मुझे ऑक्टेव अप या डाउन करना हो, ट्रांसपोज करना हो, इस तरह से मैं कर सकता हूं किसी भी एक ट्रैक को सिलेक्ट करके। नेक्स्ट बहुत ही हैंडी टूल है, मैं फिर से वहां जाता हूं कार्बन ड्रम लूप, और यहां से मैं कोई भी एक लूप लेकर आता हूं। वैसे तो यहां पर लिखा ही है जो भी उसकी टेम्पो है, लेकिन मान लीजिए आप कहीं से कोई सैंपल लेकर आए या किसी की कुछ रिकॉर्डिंग लेकर आए, आप यहां लाए, ड्रैग एंड ड्रॉप किया, अब आपको इसकी टेम्पो नहीं मालूम, तो क्या करना है, बहुत ही आसान। इस पे मैंने सिलेक्ट किया, सिलेक्ट करने के बाद मैं प्रेस करूंगा कमांड ऑप्शन टी। ये देखिए एक विंडो आ गया जिसका नाम है डिटेक्ट टेम्पो। ठीक है, उसने टेम्पो तो उसकी बता ही दी है, साथ में और भी बहुत सारी उसने उसके बारे में डिटेल्स बता दी, राइट। वो देखिए 82 82, नाइस। नेक्स्ट ऑप्शन बहुत ही ज्यादा हैंडी है ड्यूरिंग मिक्सिंग। मान लीजिए आपने अलग-अलग ग्रुप्स बना रखे हैं, ये मेरे बैकग्राउंड वोकल हैं, ये चार जो ट्रैक्स हैं मेरे ड्रम्स हैं, उनको आप अलग से कलर कोड करना चाहते हैं सो that आप दूर से ही पहचान सकें, मिक्स कर सकें, उनको लेवल सेट कर सकें। बहुत ही आसान है। मान लीजिए ये चार ट्रैक्स हैं, शिफ्ट प्रेस किया, सब सिलेक्ट हो गए। बहुत ही आसान। कैसे? अगर ये ऊपर वाला सिलेक्टेड है, शिफ्ट प्रेस किया, जहां तक करने हैं नीचे वाले को क्लिक किया, चारों के चारों सिलेक्ट हो गए। आप क्या प्रेस करेंगे, आप प्रेस करेंगे ऑप्शन सी। ऑप्शन सी जैसी प्रेस किया, आपके सामने ये कलर का बॉक्स आ गया है। कोई भी कलर देना चाहें आप देख सकते हैं। मैंने इस पे क्लिक किया, वो सब ब्लू हो जाएंगे। इस पे क्लिक किया, सब ग्रीन हो जाएंगे। येलो पे क्लिक किया, सब येलो हो गए। चलिए इनको थोड़ा ऑरेंज कर देते हैं। नाइस, बहुत बढ़िया। कैंसिल आउट। जो आपने सिलेक्ट किए थे वो सारे के सारे ऑरेंज हो गए। इस तरह से आप आगे सिलेक्शन करते जाएंगे, आपको दूर से दिखेगा ये ड्रम्स हैं, ये मेरे वोकल हैं, ये मेरी मेलोडी है। सिंपल, इजी। तो आप देख सकते हैं जितने भी ये शॉर्टकट्स हैं, ऐसे और भी बहुत ज्यादा शॉर्टकट्स हैं। शिफ्ट, कमांड, ऑप्शन, ये तीनों बटन बहुत ज्यादा हैंडी है, आपकी बहुत हेल्प करते हैं। किस तरह से आपने पहले भी पिछले लेक्चर में देख भी चुके हैं, मैं जल्दी से बताता हूं। मैंने अकेला शिफ्ट प्रेस किया और मैं अपने माउस का स्क्रॉल व्हील आगे या पीछे कर रहा हूं। ये देखिए मैं बड़ा इजीली नेविगेट कर सकता हूं। अगर मैंने शिफ्ट के साथ ऑप्शन प्रेस कर दिया है तो ये देखिए जूम इन जूम आउट हो पा रहा है बहुत ही आसानी के साथ। अगर मैंने अकेला ऑप्शन प्रेस किया है तो वो इस डायरेक्शन में करेगा, अगर मैंने शिफ्ट साथ प्रेस कर रखा है तो वो इस डायरेक्शन में करेगा, जो हम पहले ही बात कर चुके हैं। ये ओवरऑल लेक्चर का जो मेन मकसद था वो आपको ये बताना था कि ये जो तीन चार बटन हमें हमेशा मिले होते हैं कीबोर्ड के बॉटम लेफ्ट साइड पे, शिफ्ट, कंट्रोल, कमांड, ऑप्शन, इनके साथ आपको सारा दिन खेलते रहना है सो that आपका Workflow तेज हो। जितना तेज हो पाएगा जल्दी से आपके मन में कुछ आइडिया आया आप उसे बना पाएंगे, म्यूजिक जितना जल्दी बन पाएगा, नए आइडियाज बन पाएंगे, एफिशिएंसी बढ़ेगी और इवेंचुअली प्रोफिशिएंसी बढ़ेगी। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए Dev next level signing out. नमस्ते।
Dev next level.